तो गाइस अगर आप लंडन जा रहे हैं लंडन जाने की प्लैन करें तो वहां के ट्रांस्पूर्ट सिस्टम के लिए एक प्रमास्त की जुरूत है चाहे वो उसके लिए Metro हो, या फिर Double Dagger Bus हो, Cable Car हो, या फिर Overground Metro हो, या फिर River की जो Buses होती हैं, वो हो. इन सब के लिए आपको सिर्फ एक Card की जरूत पड़ेगी, और उस Card का नाम है, Oyster Card, Oyster Card, Oyster Card, Oyster Card. तो यह Card आपको easily मिल जाएगा, कहीं पे भी आप अगर शॉप देखोगे, वहाँ पर आपको मिल जाएगा, चाहे वो Petrol Pump के आसपास की शॉप हो, या फर कोई grocery दुकान, वहाँ पे आपको बहुत easily यह मिल जाएगा, उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, अमांट एंटर करना है, और आप easily उसमें balance भरवा सकते हैं, इस तरी की machine हलग बग हर station पे available होगी, अब आप balance कैसे चेक करोगे, कितना है, तो उसके लिए आप tap करोगे, तो उसके side में एक छोटी सी screen होगी, उसमें आपको balance दिख जाएगा, कितना कटा है, और कितना आपका बचा है, अब bus की information दूँ, तो आपको bus stop पे ही सारी information मिल जाएगी, कौन सी bus यहाँ पे रुखती है, कौन सी नहीं रुखती है, और कितने बज़े कौन सी bus आती है, क्या frequency है, उसके अलावा एक और app है, जो आप यूज़ कर सकते हो, जो कि लग बग एक मिलियन से ज़्यादा लोगों ने उसको डाउनलोड कर रखा है, उसका नाम है London Bus Time, इसमें आपको bus के related सारी information मिल जाएगी, कितने बज़े, कौन सी bus, कहाँ पर, क्या route लेती है, और सब चीज़े आपको easily यहाँ पर available हो जाएगी, अब यह सारी चीज़े आपके बास हो गई, यह आपना उस्टर कार्ड ले लिया, तो चलते हैं bus के अंदर, तो आपको bus के अंदर जैसी जाओगे, यह machine होगी, इस पर आपको tap करना है, ग्रीन कलर की light जलेगी, और आप good to go, आपका balance कट गया, तो एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको कि please आप इसको tap जरूर करिए, अगर आपने एक जगा tap किया, दुसरी जगा tap नहीं किया, तो लगबग 5 pound का आपके अपर penalty लगेगा, अगर आपका balance उसमें नहीं है, तो वो आपका minus हो जाएगा, यह जो button देख रहे हो, अगर आपको किसी bus stop पे रुकना है, तो यह button दबा सकते हो, bus driver को पता लग जाएगा, उसी के साथ चाथ आप wheelchair और pram carry कर सकते हो, उसी के साथ साथ बहुत से station पे, आपको LED screen मिलेगी, जहाँ पर लिखा होगा कि कौन सी bus कितने time में आ रही है, तो वो सारी information आपको एक ही LED screen पे मिल जाएगी, उसी के साथ साथ इस blog को मैं खतम करूँगा, thank you so much guys, for more travel information, follow this piece.